जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, सांप्रत जगत में जो कोई भी वस्तु दृश्यमान है, वो सारी ही वस्तुएँ सिर्फ और सिर्फ सूर्य नारायण के वजह से अस्तित्व में आपको दिखाई देती हैं। और जो कोई भी व्यक्ति इन चीज़ों को भोगना चाहता है, इन पर अपना आधिपत्य चाहता है, तो ऐसे व्यक्ति को सूर्य नारायण को प्रसन्न करना चाहिए। इसके लिए यदि व्यक्ति रविवार के दिन कुछ क्रियाएं करता है, कुछ उपाय कर देता है, तो ऐसे में सूर्य नारायण अगर उन पर प्रसन्न हो जाते हैं तो व्यक्ति की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होने लग जाती हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सूर्य नारायण जब भी किसी व्यक्ति पर प्रसन्न होते हैं तो उसको आदि भौतिक सुखों के साथ-साथ समाज में मान सम्मान मिलना और हर जगह पर ऐसा व्यक्ति सेंटर पे रहता है, केंद्र पे रहता है। हर जगह पर ऐसे व्यक्ति की बोलबाला रहती है, पूछ रहती है। हर व्यक्ति ऐसे बार इस व्यक्ति के बारे में जानना चाहता है और यह व्यक्ति जो कुछ भी बोल देता है, चाहे वो नौकरी की जगह हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे घर परिवार समाज या दोस्त यारी रिश्तेदारी, कहीं पर भी ऐसा व्यक्ति जो कोई भी चीज़ बोलता है उस चीज़ को लोग ब्रह्म वाक्य समझ करके मानते हैं। ऐसे ही लोगों के पास में लोग जाते हैं सलाह सूचन के लिए, बातों करने के लिए जाते हैं और ऐसे लोग जो कोई भी रास्ता बताते हैं उस रास्ते को बाकी के लोग फॉलो करते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो यदि आप भी ऐसा ही कुछ चाहते हैं कि ऐसा कुछ हो कि आप सेंटर में आ जाएं, तो आपको रविवार के दिन सफ़ेद वस्त्र का त्याग, सफ़ेद वस्त्र पहनना चाहिए, डार्क वस्त्र का आपको त्याग करना चाहिए, काले कपड़े आपको नहीं पहनना चाहिए, गहरे महरूम रंग के हैं या ऐसे कोई भी गहरे जो कपड़े हैं वो व्यक्ति को नहीं पहनने चाहिए। हो सके तो रविवार के दिन सूर्योदय के पहले उठना चाहिए और सूर्य नारायण को जल जरूर अर्पित करना चाहिए। सूर्य नारायण को जल अर्पित करने के लिए आपकी जो राशि हो उस हिसाब से आपके जो ग्रह देवता बनते हो उस हिसाब से मैंने एक वीडियो बनाया है, उस हिसाब से आप सूर्य नारायण को जल अर्पित करेंगे तो आपको हर काम में बहुत जल्द सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ रविवार के दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ऐसे में सूर्यदेव रुष्ट होते हैं और आप पर आफत आ जाती है। अच्छा खासा कामकाज या कुछ भी चीज़ है आपकी वो बहुत ही बुरी तरीके से नष्ट हो सकती है। दोस्तों, यदि सूर्य नारायण आप पर प्रसन्न हो गए तो समझ लीजिए आपके सारे ही काम देखते देखते बन जाएंगे। ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस उपाय को करने से सूर्य नारायण आप पर अति प्रसन्न होंगे।
हर वार की अपनी होरा होती है और उसकी शक्ति होती है। जो वार है उस वार की होरा जब सूर्योदय होता है तो पहली होरा उसकी होती है और उसमें यदि कोई व्यक्ति कुछ कार्य करता है उस ग्रह से संबंधित तो उसमें उस व्यक्ति को अनेक गुना सफलता प्राप्त होती है। ऐसे ही रविवार के दिन सूर्योदय के समय सूर्य की होरा होती है, रवि की होरा होती है। तो जो व्यक्ति अपने जीवन में आदि भौतिक सुखों को भोगना चाहता है, सभी व्यक्तियों के केंद्र बिंदु में रहना चाहता है, तो उसको रविवार के दिन रवि की होरा में यह उपाय करना चाहिए। रवि की होरा जब सूर्योदय होता है उस समय होती है, तो आप उस दिन एक काम करें, सूर्योदय के पहले उठ जाएं, नहा करके जो भी अपना दैनिक कार्य है उसको संपूर्ण करने के बाद में जैसे ही सूर्य उदित हो रहा हो आप उसके पहले वहाँ पर खड़े हो जाएं। आप कैलेंडर में या ऑनलाइन कहीं पर भी देख लें कि कितने बजे सूर्य उदित होने वाले हैं, उसके दो पाँच मिनट पहले आप खड़े हो जाएं। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यदि आप किसी के घर पर जाते हैं तो जिसके घर पर आप जाते हैं वो यजमान यदि आपको बुलाने के लिए यदि दरवाजे पर खड़े होते हैं, आपके आगमन की प्रतीक्षा करते हुए आपके आने के पहले से, तो आपको कितनी प्रसन्नता होगी, बहुत अधिक होगी ना। बिल्कुल वैसा ही है कि सूर्य नारायण जब उदित हो रहे हों उसके कुछ क्षण पहले, कुछ मिनट पहले आप खड़े हो जाएं, अपने हाथ में जल लेकर के खड़े हो जाएं और ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। एक घंटे तक इस मंत्र का जाप करें, सूर्य नारायण को जल अर्पित करें। इसके बाद वहीं पर बैठ करके एक घंटे तक ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करें और आपकी जो कोई भी इच्छा है वो मन ही मन बोले। आप देखेंगे कि आपकी इच्छा बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। आपको जब भी जीवन में ऐसा लगता है कि कोई कार्य ऐसा है जो नहीं हो पा रहा है या बहुत तकलीफ़ में आ गए हैं या एकाएक कोई बड़ा संकट आप पर टूट पड़ा है, तब आप इसे उपाय को करें। आप देखेंगे कि कितना भी बड़ा संकट क्यों न होगा, उस संकट में से आप एकदम आसानी से बाहर निकल के आ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।